हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू माई चैनल तो फ्रेंड्स देखिए आज मैं थर्ड पार्ट में इसे बता रही हूं तो इस डिजाइन को हमने बना के आपको पिछले वीडियो में दिखाया हुआ है किस तरह से बनेगा तो अब सिकेंड स्टार्ट फ्रेंड्स देखिए यहां पर हमने किया हुआ है सिकेंड बारी फर्स बारी यहां से स्टार्ट करके बनाए थे अब सिकेंड बारी हमने यहां से स्टार्ट करना है तो चले फ्रेंट निकाल लगे अपने निडिल को तो यहां पर यहां से अपने निडिल को निकाल लेंगे और यहां दोनों धागे उपर उपर हो रहा है, तो यहां पर हमने नीचे से निकलना है, यहां पर हमने अपने धागे को नीचे कर लेना होगा, क्योंकि यह धागा उपर हो रहा है, इस साइट से, यहां पर हमको नीचे रखना है, तो यह नीचे हो गया, तो अब इसे मिलाएंगे, अपने बने हुए ध्रेट से, तो बना हुए ध्रेट उपर हो रहा है, और यह धागा हो गया नीचे, फिर यहां पर उपर होगा, और यहा यहां तीनों कॉर्णर फिर नीचे नीचे हो जाएंगे तो नीचे कर लेते हैं अपने धागे को इस कॉर्णर को भी अपने नीचे रख लिए यहां भी नीचे रख लेंगे इसके नीचे से निकलेंगे तो यह धागा उपर बजयागा अब यह हो गया उपर, नीचे, उपर और यहां पर नीचे कर लेगा तो यहां के बाद हमने यहां आना है पर नीचे यहाँ पर धागे को ऊपर रख लेना होगा यहाँ से निकल जाएंगे दोनों धागे ऊपर ऊपर हो रहा हैं तो यहाँ हमने नीचे से निकलना है फिर यहाँ पर हमने आना है और यहाँ पर चेक करना है कि अब यहाँ पर क्या रखे अपने धागे को तो नीचे उपर नीचे उपर उपर होगा, तिनो कॉर्नर उपर उपर हो जाएगा उपर यहां भी उपर और यहां भी उपर नहां पर इस दागे के नीचे से निकलेगे तो यह हो गया नीचे उपर नीचे यहां पर फिर अपने धागे को उपर रख लेगे इसके नीचे से निकलेगे तो आप देखिए प्रिंट्स यह दो बॉक्स जो है की लोग है नीचे उपर नीचे अब यह बॉक्स फिल नहीं प्रेंट्स फिल तो अभी बाद में होगा मतलब बंद गया है एरेजमेंट जो इससे धागे का होना चाहिए यहां पर हो गया है तब यहां से फिर हमने यहां प्याना है तो उपर यह हो गया नीचे फिर यहां होगा उपर यहा पर नीचे तब तिनों पार नीचे- नीचे हो जांगे कि यहां वे नीचे हो गया यहां पर फिर हो जाएगा नीचे यहां पर हमने अपने जाए को ऊपर रखना है यह नीचे रहेगा फिर नीचे यहाँ पर देखे यह उपर हो रहा है फिर यह नीचे फिर ऊपर तो यहाँ पर नीचे एबंद और इंद और तो इसे तरह से फ्रेंड्स थोड़ा हमने मिला-मिला के अपने शेटिंग करते हुए आगे बढ़ना है तो मैं थोड़ा से आपको और आगे बढ़के दिखाते हूं यहाँ नीचे उपर नीचे उपर तो यहाँ पर अपने धाय को उपर रखना है यहाँ पर नीचे हो जाएगा यहां उपर नीचे उपर फिर यहां तिनो कॉर्णर नीचे नीचे बनेंगे नीचे इसके नीचे से निकलेंगे यह घजागा उपर यहां पर फिर कर लेंगे नीचे अपने धागे को यह हंपके उपर हो जागा तीने स्टेप है उपर नीचे उपर नीचे हूँगे यहां पर जो थ्रेड है बना हुआ नीचे हो गया तो नीचे उपर नीचे यहां पर तीनों कॉर्णर पर उपर जाएंगे यहां भी उपर यह भी उपर इतर से देखेंगे यह नीचे हो रहा है इसके नीचे से जवह निकलेंगी यह जाएगा यह फिर नीचे वह पर यहां प्र berries और ता कर लएंगी उपर है नकलेंगे पीस्तिंशित कि ओंद ऴ्रत Wellness उपर नीचे उपर ये तीनों कोर्नल फिर नीचे नीचे जाएंगे नीचे हो गया नीचे यहां भी नीचे उपर इस उपर हो गया नीचे हो गया कि इसके नीचे से निकलेंगे यह जागा उपर यहां पर कर लेंगे धागे को नीचे अब उपर नीचे यहां पर पड़ेगा उपर फिर इसके नीचे से निकलेंगे क्योंकि यहां पर देखिए यह वाला फ्रेड उपर हो रहा है तो यह नीचे हो गया फिर उपर यह नीचे सेटिंग ठीक है अब इधर के बाद हमने यहां पे आना है अब देखिए धागा हो रण नीचे यह उपर यह हो गया नीचे इसके नीचे से जब निकलेंगे ये हो जागा ऊपर सेटिंग हो गई नीचे ऊपर नीचे ऊपर यहाँ पे आकर अपने धागे को बन कर देंगे मतलब नीचे लेजा का टक करेंगे तो ये सेकेंड राउंड जो है ये कमप्रीट हो गया अब इसी तरह से थर्ड राउंड के लिए फ्रेंट मेरा धागा यहां से निकलेगा जैसे हमने यहां से निकाला उसी तरह थर्ड राउंड के लिए मेरा धागा यहां से निकलेगा दिखाती हूं थोड़ा समय अब देखिए प्रेंट तीसरी राउंड के लिए हमारा धागा यहांसे निकल गया अब यहां पर देखिए नीचे उपर हो रहा है यह भी उपर है तो यहां पर हमने अपने धाए को नीचे कर लेना है यह धागा उपर हो रहा है इधर साइट से तो यहां पे हम पये ध्राई को नीचे करेंगे तो फिर इसके बाद यहां नीचे हो जाएंगे तो इसे तरह से फ्रेंट्स यह बनाते हुए हमने अपने वर्पो इस तरह से बनाते हुए ऐसे ऐसे करते हुए भूने यह कवर करते हुए फिर हम यही पर पहुंचेंगे तो इसी तरह से बनेगा फ्रेंट्स मिला मिला कर बनाना है तो फिर मैं आपको बना कर दिखाते हुए तो देखिए फ्रेंट्स इस तरह से यह बनते हुए इस तरह से कंप्लीट होगा और देखिए धर ड्राउंड जो है यहाँ पर आके यहाँ पर मिल जागा तो यही है मेरा आज के वीडियो आप इसे बनाईए अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करेगा वीडियो को लाइक सेर करेगा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू अब इसकी फिलिंग मैं अगले वीडियो में क करेंगे